विधानसभा अब कुछ ही महीने में है। ऐसे में मध्य प्रदेश में आदिवासियों के खिलाफ अत्याचार का मुद्दा तुल पकड़ता जा रहा है। इसी बीच कांग्रेस ने शिवराज सरकार को घेरने के लिए आदिवासी स्वाभिमान यात्रा प्रारंभ कर दी है। आदिवासियों के हित में कांग्रेस आदिवासी स्वाभिमान यात्रा निकाल रही है। इस आदिवासी स्वाभिमान यात्रा के प्रारंभ से पहले आदिवासी नेता डॉक्टर विक्रांत भूरिया ने अपने कार्यकर्ताओं के साथ माता शबरी के दर्शन कर यात्रा की सफलता एवं प्रदेश की खुशहाली के लिए आशीर्वाद मांगा।
एमपी में कांग्रेस आदिवासी स्वाभिमान यात्रा निकाल रही है। ये यात्रा 17 जिलों के 36 विधानसभा क्षेत्रों में जाएगी। सीधी से आदिवासी स्वाभिमान यात्रा प्रारंभ हो रही है। इस यात्रा का उद्देश्य प्रदेश के सभी वर्गों पर बढ़ रहे अत्याचारों को उजागर करते हुए प्रत्येक आदिवासी जन की आवाज बनने का है। सीधी से शुरू होकर 17 जिलों के 36 विधानसभा को कवर करते हुए झाबुआ पहुंचेगी। यात्रा का संचालन मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर विक्रांत भूरिया और आदिवासी कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामू टेकाम करेंगे। मध्य प्रदेश युवा कांग्रेस के अध्यक्ष डॉक्टर विक्रांत भूरिया ने बताया कि प्रदेश में नित्य निरंतर हर दिन कानून व्यवस्था बदहाल हो रही है। ऐसा कोई दिन नहीं बीत रहा जिस दिन प्रदेश के किसी कोने से हिंसक खबरें न आ रही हो। आदिवासियों पर अत्याचार अब एक आम घटना की तरह बनकर रह गई है। हमने ये तय किया है कि हम अब सड़क पर उतरकर प्रदेश भर के आदिवासी भाई बहनों के बीच जाएंगे और उनको इस बात से पुनः अवगत कराएंगे कि ये वही सरकार है जो आपको आदिवासी भी मानने से इनकार करती है और आपको वनवासी होने का तमगा देना चाहती है। ये वही सरकार है जो लगातार आदिवासी हितों के लिए बनाए गए पेसा कानून को कमजोर करने के लिए प्रयत्न कर रही है। भूरिया ने आगे कहा, हम सीधी से आदिवासी स्वाभिमान यात्रा को प्रारंभ कर सत्रह जिलों से होते हुए प्रदेश भर के सभी वर्गों पर बढ़ रहे अत्याचारों को उजागर करते हुए प्रत्येक आदिवासी जन की आवाज बनेंगे और जन जागृति की इस यात्रा में एक बार फिर आदिवासी हितों को मजबूती देने का काम करेंगे। यात्रा कुल 20 दिन की होगी, जिसमें एक दिवस का हॉल्ट 30 जुलाई को होगा। 17 जिले और 36 विधानसभा से हम आदिवासी स्वाभिमान पर जनचर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे और इस यात्रा का समापन हम 7 अगस्त 2023 को झाबुआ में करेंगे।
वो खबरें जो आपके काम की है।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.